हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले हैं Mahindra bolero neo के बारे में। अपने सेगमेंट की सब फोर मीटर एसयूवी है, लेकिन खास बात क्या है कि ये सेवन सीटर है। तो अगर आपकी फैमिली बड़ी है, आपका बजट है बारह से तेरह लाख के बीच में, तो आप जा सकते हैं इस Bolero neo की तरफ। स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो इसका जो बेस वेरिएंट है नौ लाख पंचानवे हज़ार एक्स शोरूम से स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है बारह लाख पंद्रह हज़ार एक्स शोरूम तक। इसमें चार वेरिएंट आते हैं, N four, N eight, N ten और n10 optional. अभी आप देख रहे हैं इसके top end N ten optional variant को। आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, देन प्राइस के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके कलर चॉइसेस की। तो अभी आप देख रहे हैं इसके ब्लैक कलर को, इसके अलावा white, rocky beige, silver, red, ये पांच कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे इस Bolero neo में। तीन साल और एक लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। की की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग की मिलेगी, फ्लिप की रहती है, पीछे महिंद्रा की ब्रांडिंग है। तीन बटन आपको मिलेंगे, लॉक, अनलॉक और बजर का। जो दूसरी वाली सेकेंडरी की है वो आपको नॉर्मल सी मिलेगी, मतलब उसमें कोई बटन नहीं दिए जाते हैं। अगर इंजन की बात करें वो भी आपको सिर्फ एक ही मिलता है, 1.5 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन, जो निकाल के देता है 100 bhp की पावर और 260 nm का टॉर्क। माइलेज भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, 16 से 17 तक का। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो फ्रंट से देख लीजिए काफ़ी मस्कुलर से लुक्स मिलेंगे। सेंटर में महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो मिलता है, पूरी क्रोम ग्रिल आपको मिलेगी, अंदर आपको हनीकॉम्ब डिजाइन मिल जाएगा मैट ब्लैक फिनिश में। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं एंड ऊपर आपको एलईडी डीआरएल मिलते हैं, जो कि आपको बेस ब्रांड में देखने को नहीं मिलेंगे। बगल में पार्किंग लाइट, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगी टॉप एंड वेरिएंट के अंदर फॉग लैंप की प्लेसमेंट, बगल में टोइंग का ऑप्शन है। जब आप सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फेसिया नजर आएगा। 180 मिलीमीटर का है ग्राउंड क्लियरेंस, मतलब सेगमेंट के हिसाब से ठीक ठाक यहाँ पे दिया जा रहा है। एंड बोनट देखेंगे तो फ्लैट सा रखा गया है। ऊपर आपको डुअल वाइपर विद बॉसर का सेटअप देखने को मिल जाएगा। अगर रूफ की बात की जाए तो वहाँ पे आपको पावर एंटीना मिलता है, बाकी कोई रूफ रेस वगैरह नहीं देखने को मिलती है। और इस 1500 सीसी एम हॉक डीजल इंजन के साथ आपको सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा, ऑटोमेटिक का कोई ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। अब आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो साइड से देख लीजिए ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। 15 इंच के आपको व्हील्स मिलेंगे जो कि एलॉयज रहने वाले हैं सिल्वर फिनिश में। अगर डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम लेंथ है, सत्रह सौ पंचानवे एम एम इसकी विड्थ है और यहाँ पे आपको 15 इंच के सिल्वर फिनिश में एलॉयज ऑफर किए जा रहे हैं। इतना कुछ सस्पेंस का ट्रेवल मिलता है और सेंटर में आपको मिलती है महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो। एम आर एफ के आपको टायर्स मिलेंगे। अगर टायर सेक्शन की बात करें तो वो आपको मिलता है दो सौ पंद्रह पचहत्तर आर पंद्रह का। बाकी एलॉयज देखने में काफ़ी शानदार लग रहे हैं। ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह भी देखने को मिल जाएगी। एंड आगे फेंडर से लेके पीछे तक आपको पूरे में क्लैडेड पार्ट देखने को मिलता है। फेंडर पे आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, मिरर पे आपको नहीं दी जाएगी। अब बात करेंगे इसके आउटसाइड मिरर्स की, जो आपको मिलने वाले हैं बॉडी कलर्ड। इलेक्ट्रिक पे आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं, फोल्ड आपको अपने हाथों से मैनुअली करना पड़ेगा। बाकी काफ़ी बड़े साइज में है। बाकी B pillar, C pillar, D pillar सारी चीज़ें आपको बॉडी कलर देखने को मिल जाएंगी। और ये रहा इसके मैट फिनिश में डोर हैंडल्स। और इसका फ्रंट डैशबोर्ड देखेंगे ना तो आपको डुअल टोन कलर में मिलता है। सामने आपको 7 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा। इसको भी आगे प्रॉपर कवर करते हैं।
एंड अगर इसका सेकेंड रो दिखाऊं तो इतना कुछ आपको स्पेस यहाँ पे मिलने वाला है। फैब्रिक की सीट्स रहती हैं बेज फिनिश में, इसको भी आगे प्रॉपर कवर करते हैं। रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलेंगे डिस्क ब्रेक। यहाँ से डलवाएंगे आप डीजल, 50 लीटर की आपको मिल जाती है टैंक कैपेसिटी। ये तो गई साइड प्रोफाइल के बाद, अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से भी देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। स्पेयर व्हील आपको टेलगेट पे देखने को मिलेगा, बाकी इसमें कवर वगैरह भी आता है, वो डिलीवरी के टाइम आपको लगा के सब दिया जाएगा। अब चलिए चलते हैं इसके टेलगेट की तरफ और देखते हैं क्या कुछ आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। तो स्टार्ट करेंगे हम ऊपर से। तो यहाँ पे आपको स्पॉइलर देखने को मिल जाता है एंड पास से दिखाऊँ तो यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प जो कि यहाँ पे सेंटर में मिलेगा, उसी के नीचे आपको डिफॉगर की प्लेसमेंट, वाइपर की प्लेसमेंट, ये सारी चीज़ें दी जा रही हैं बिकॉज ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है। यहाँ पे आपको Bolero neo की बैजिंग, टेल लैम्प्स की बात की जाए तो वो आपको हेलोजन में यहाँ पे मिलने वाले हैं, टर्न इंडिकेटर और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। ये इसके डोर हैंडल्स हैं, नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स, दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, कोई कैमरा वगैरह नहीं आता Bolero neo के अंदर, ये फुट स्टेप चढ़ने उतरने के लिए। आप चलिए इसका थर्ड रो ओपन करते हैं। तो सबसे पहले आप डोर ट्रिम देख लो, ऐसा कुछ आपको मिलेगा पूरा ये गत्ता बेज फिनिश में। और ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको grab handle, door opener. Third row की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको इंटरफेस सीटिंग अरेंजमेंट देखने को मिल जाएगा। तीन सौ चौरासी लीटर का बूट स्पेस है। अगर आप इन सीट को फोल्ड कर देते हैं, ये फोल्ड हो जाती है ऊपर की तरफ और आमने सामने आप बैठेंगे, फैब्रिक की सीट्स रहने वाली हैं। ये रहा इसका फ्रंट डैशबोर्ड जिसको मैंने अभी आपको दिखाया था, इसको आगे भाई प्रॉपर कवर करने वाले हैं। एंड ऊपर आपको ग्रैब हैंडल वगैरह भी मिल जाएगा। अब चलिए इसको करते हैं क्लोज और चलते हैं इसके सेकेंड रो में। वहाँ पे बैठ के देखते हैं कितना क्या seating comfort, leg room, head room आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं ये मैट फिनिश में डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो पूरा आपको बेज फिनिश में मिलता है, सिंगल टोन कलर में। यहाँ पे देखेंगे तो आपको सिल्वर फिनिश में ग्रैब हैंडल, ये इसका डोर ओपनर, पाउंडो के कंट्रोल्स, नीचे आपको बॉटल होल्डर, कुछ स्पेस, यहाँ पे स्पीकर की प्लेसमेंट। सेकेंड रो में इतना कुछ लेग रूम मिलता है, हेड रूम में फैब्रिक की सीट्स हैं, दो दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। सेंटर में आपको आर्म रेस्ट भी दिया जाता है। बाकी फैब्रिक की सीट्स हैं, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें सीट कवर लगवा सकते हैं। आप चलिए अंदर बैठ के देखते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर रखी है और मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है। स्पेस देख लीजिए, मतलब बहुत अच्छा भी नहीं है तो बहुत बुरा भी नहीं है, ठीक ठाक यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। बिकॉज भाई अंडर फोर मीटर की कार है, सेवन सीटर है। यहाँ आगे आपको सेपरेट आर्मरेस्ट देखने को मिल जाएंगे। ये पीछे आपको आर्मरेस्ट यहाँ पे दिया गया है और ऊपर देखेंगे तो ग्रैब हैंडल, यहाँ पे रूफ लाइट जो कि हेलोजन में रहने वाली है। अब बात करेंगे इसके फ्रंट डैशबोर्ड की, जो आपको मिलता है डुअल टोन कलर में, सेवन इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम है। स्टीयरिंग पे आपको सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। अब बैठते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट के ऊपर, वहाँ पे बैठ के सारी चीज़ें आपको दिखाते हैं। तो ये रहा इसके डोर हैंडल्स। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको मिलता है सिंगल टोन कलर में।
यहाँ पे है इसका ग्रैब हैंडल, ऊपर आपको डोर ओपनर, कोई भी पाउंड के कंट्रोल्स यहाँ पे नहीं है, स्पीकर की प्लेसमेंट है, बॉटल होल्डर है। और ये है इसका फ्रंट कैबिन। ये आपको मिलेगा इसका डैशबोर्ड डुअल टोन कलर में और नीचे आपको मैनुअल ए बी सी पेडल्स और ये रहे इसकी फैब्रिक की सीट्स। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे यहाँ से हाइट, और इस वाले लीवर से आप रिक्लाइन कर सकते हैं इसकी सीट को। अब चलिए सीट को पीछे करते हैं और बैठते हैं इसकी फ्रंट ड्राइवर सीट के ऊपर। और ये रही इसकी की। अब चलिए बैठते हैं अंदर। और ये फ्लिप की रहती है, इसमें आपको तीन बटन मिलते हैं, लॉक, अनलॉक और बजर का बटन, जिसको हम लगाएंगे यहाँ पे और ऑन करते हैं इसका इग्निशन। तो इग्निशन ऑन करते ही आपको यहाँ पे मिलेगा एनालॉग क्लस्टर, एक तरफ आरपी मीटर, एक तरफ स्पीडोमीटर, जिसके अंदर आपको मिलती है 180 तक की टॉप स्पीड। बीच में आपको MID, multi information display, TPMS भी आता है इसके अंदर। और बाकी सारी चीज़ें आपको यहीं पे देखने को मिलती है, जैसे कि trip A, trip B, mileage range, इस लीवर के थ्रू सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। सारी चेक लाइट्स हैं और जो साइड में आपको लीवर दिया गया है उससे आप अपनी ट्रिप वगैरह को सेट कर पाएंगे। ये तो होगी क्लस्टर की बात। स्टीयरिंग की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा। सेंटर में आपको मिलती है महिंद्रा की ब्रांडिंग, महिंद्रा का लोगो। साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मल्टीमीडिया कॉल के सारे कंट्रोल्स मिलेंगे। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल के बटन मिल जाते हैं। पीछे देखेंगे तो यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको हेडलैम्प के कंट्रोल दिए जा रहे हैं। ये तो हो गई स्टीयरिंग की बात। एंड विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है Bolero neo के अंदर। ऊपर सनवाइजर में देखेंगे तो इधर कोई मिरर आपको नहीं दिया जा रहा है। यहाँ पे सेंटर में लाइट की कंट्रोल जो कि हेलोजन में रहने वाली है। एंड अगर को ड्राइवर सेट की बात की जाए तो यहाँ पे मिरर मिलता है, यहाँ पे माइक की प्लेसमेंट है। एंड ये मैनुअल डे नाइट IRVM। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की, तो यहाँ पे देख लीजिए एसी के वेंट्स हैं, 7 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम है, जिसके अंदर आपको यूएसबी, ब्लूटूथ ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले ये सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं मिलेंगी। बाकी कोई रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं आता है। एंड नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको हैज़ा लाइट का स्विच देखने को मिलता है। मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स हैं यहाँ पे, और ये सारे बटन्स आपको एसी से रिलेटेड। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग का आउटलेट, यूएसबी पोर्ट, ऑक्स का पोर्ट, कुछ स्पेस, और ये इसका 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, ये सिर्फ मैनुअल में ही आती है। मैनुअल हैंड ब्रेक है, यहाँ पे चारों पाउंड के कंट्रोल्स हैं, और ये है इसका सेपरेट आर्म रेस्ट, दोनों साइड आपको मिल जाएगा। अब बात करते हैं ग्लव बॉक्स की, तो ग्लव बॉक्स के अंदर भी आपको ठीक ठाक स्पेस मिलता है। दो एयरबैग्स आपको यहाँ पे दिए जाएंगे। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको ABS with EBD, central locking, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, corner braking control, speed alert, और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं दो एयरबैग्स। प्राइसिंग की बात की जाए तो n10 optional top end variant है, बारह लाख पंद्रह हज़ार एक्स शोरूम और लगभग लगभग चौदह लाख दस हज़ार रुपये की आपको ऑन रोड Lucknow पड़ने वाली है। तो ये थी Mahindra bolero neo अपने सेगमेंट की sub 4 metre 7 seater कार। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।